हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल Share Bazar with Ayush. और दोस्तों बात करेंगे इस Video में Ceigall India IPO के बारे में। तो दोस्तों आईपीओ फाइनली क्लोज हो चुका है। एक अगस्त को ये इशू ओपन हुआ था और आज पाँच अगस्त है। और अब दोस्तों जो इशू है वो बेसिकली हमको क्लोज होता हुआ दिख गया है, आखिरी दिन था। फेस वैल्यू पाँच रुपये की थी, करीबन थ्री हंड्रेड एंड एटी से फोर जीरो वन का प्राइस बैंड था, थर्टी सेवन शेयर्स का लॉट साइज था। कुल मिलाकर बारह सौ बावन करोड़ का ये इशू था, जिसमें से सिक्स एटी फोर करोड़ का फ्रेश इशू और बचा हुआ बाकी का ऑफर फॉर सेल फाइव सिक्सटी एट करोड़ का, जिसमें से थर्टी एट रुपीज़ का दोस्तों कंपनी ने अपने एम्प्लॉयज़ को डिस्काउंट भी दिया था। और B S E N S E दोनों पर आपको ये लिस्ट भी होता हुआ देखने को मिलने वाला है। आखिरी दिन दोस्तों कितना पैसा आ पाया, सबसे बड़ा क्वेश्चन यही है। देखिए दो दिनों के अंदर अगर आप सब्सक्रिप्शन देखेंगे, जो सेकंड डे था उसमें क्यूआईबी कैटेगरी कुछ भी सब्सक्राइब नहीं हुई थी, H N I category close to one point eight one time subscribe हुई, retail category one point seven two time subscribe हुई, तो एम्प्लॉय कैटेगरी five point nine five time subscribe हुई। कुल मिलाकर जो इशू था वो हमको बेसिकली दो दिनों में one point two six time subscribe होता हुआ दिखा। आज जिस तरीके से दोस्तों मार्केट में हम कह सकते हैं एक बड़ी गिरावट हमको देखने को मिली और मार्केट जिस तेज़ी से हमको आज प्रेशर में कारोबार करते हुए देखे, जिस तेज़ी से बाजार गिरते हुए नजर आए, अपने आप में देखिए एक बात तो साफ थी कि डेफिनेटली जो सब्सक्रिप्शन आ सकता था वो सब्सक्रिप्शन अब तो नहीं आएगा। क्यों? बिकॉज ऑब्वियस सी बात है दोस्तों, अगर ग्रे मार्केट को अभी हम देख लेते हैं, वो भी देखेंगे, बट अगर हम मार्केट्स को स्पेसिफिकली देखा जाए, जब इतना पेन देखने को मिल रहा है, जब ग्लोबल इक्विटी मार्केट्स कहीं जापान के मार्केट्स तेरह परसेंट गिर रहे हैं, अमेरिका के मार्केट्स के अंदर आपको बड़ी गिरावट देखने को मिल रही है, हमारे बाजार तीन तीन परसेंट तक नीचे है, तो नो डाउट आप समझ सकते हैं कि देखिए चीज़ें कोई अच्छी तो नहीं है मार्केट्स के हिसाब से, राइट। वहाँ पर आपको प्रेशर क्रिएट होता हुआ दिख रहा है, इसलिए फाइनल डे के सब्सक्रिप्शन में उसका असर पड़ा है। अब कितना असर पड़ा है चलिए इसके ऊपर बात करते हैं। सो दोस्तों क्यूआईबी कैटेगरी करीबन थर्टी वन टाइम्स हमको फाइनल डे सब्सक्राइब होती हुई दिखी। मैं ये कहूँगा थर्टी वन टाइम्स भी देखिए सब्सक्रिप्शन आ गया, ये अपने आप में एक बड़ी गनीमत है। बाकी देखिए कुल मिलाकर sixty two lakh thirty seven thousand shares offer किए गए थे, जिसके सामने नाइनटीन करोड़ शेयर्स के लिए ऑलमोस्ट एप्लीकेशन आती हुई नजर आई। क्यूआईबीज़ ने इस इशू के अंदर सात हज़ार आठ सौ अट्ठारह करोड़ रुपए लगाए। अब आप खुद सोचिए कि क्यूआईबीज़ ने आखिरी बार एक बड़े आईपीओ में इतना कम पैसा कब लगाया था, आपको भी याद नहीं होगा, राइट। सब समझ सकते हैं कि देखिए चीज़ों का असर जो है वो बेसिकली क्यूआईबीज़ पर भी पड़ता हुआ दिखा है, बिकॉज आपको हमेशा बात ध्यान रखना पड़ेगा, लॉन्ग टर्म में ठीक है बाजार की इतनी वॉलेटिलिटी का फर्क नहीं पड़ता अगर अच्छी कंपनी चल जाएगी, लेकिन शॉर्ट टर्म में तो असर पड़ता है। आईपीओ की लिस्टिंग क्या है? आईपीओ की लिस्टिंग है शॉर्ट टर्म का दोस्तों यहाँ पर definitely impact, right. So impact negative आ सकता था, इसी का सबसे बड़ा डर था, जिसके कारण हम कह सकते हैं यहाँ पर क्यूआईबीज़ ने भी कम पैसा लगाया। थर्टी वन टाइम्स कह सकते हैं इस मार्केट में लगाना भी अपने आप में एक ब्रेव बात है, राइट, अपने आप में काफ़ी बहादुरी चाहिए इसके लिए। बट नो डाउट दोस्तों यहाँ पे क्यूआईबीज़ ने इस इशू को थर्टी वन टाइम्स ही सब्सक्राइब किया। देन दोस्तों आती है एच एन आई कैटेगरी, जो करीबन हमको fourteen point eight three time subscribe होती हुई दिखी। कुल मिलाकर एच एन आई कैटेगरी ने दो हज़ार सात सौ अस्सी करोड़ रुपए लगाए। अब इसमें बात करते हैं बिग एच एन आई की, तो बिग एच एन आई कैटेगरी दोस्तों ऑलमोस्ट sixteen point two eight times के आसपास सब्सक्राइब होती हुई दिखी। अब ये बात ध्यान रखिएगा, अगर आपने बिग एच एन आई कैटेगरी में लगाया है तो आपके आईपीओ आने के चांसेस कितने हैं, हर तीन में से एक के। सिक्सटीन को फाइव से डिवाइड कर दीजिए तो मोटा मोटी में आपको तीन में से एक का चांसेस बनता हुआ नजर आएगा। तो अगर आपने बिग एच कैटेगरी में अपने फैमिली मेम्बर्स से तीन से चार एप्लीकेशन लगाइए तो बहुत चांसेस है कि आपको एक अलॉटमेंट लग जाए। अगर इस तरीके से हम बात करें, ज़रूरी नहीं है कि देखिए अलॉटमेंट लगे ही लगे, बट हाँ यहाँ पर इसी तरीके की पॉसिबिलिटी रहने वाली है। कुल मिलाकर thirty one lakh eighteen thousand share offer किए गए थे, जिसके सामने पाँच करोड़ सात लाख शेयर्स के लिए एप्लीकेशन आई। दो हज़ार करोड़ के आसपास दोस्तों यहाँ पर कह सकते हैं सिर्फ बिग एच ने लगाया। स्मॉल एच सब्सक्रिप्शन मुझे थोड़ा सा ज़्यादा दिखा, बल्कि मैं तो इससे कम एक्सपेक्ट कर रहा था, बट स्मॉल एच ने 11.92 टाइम दोस्तों इस इशू को सब्सक्राइब किया। कुल मिलाकर fifteen lakh fifty nine thousand share offer किए गए थे, जिसके सामने one crore eighty five lakh share के लिए एप्लीकेशन आया। सात सौ पैंतालीस करोड़ रुपए जो है वो बेसिकली हमको आते हुए नजर आए किसके द्वारा, स्मॉल एच के द्वारा। अब ये बात ध्यान रखिएगा, स्मॉल एच में जितना सब्सक्राइब होता है उतने में से एक को मिलता है। तो अभी तो 11.92 है। अब अगर हो सकता है कि देखिए काफ़ी लोगों ने अपनी एप्लीकेशंस को हटा दिया हो तो उसका असर पड़ जाए, तो यहाँ पर आप कह सकते हैं कि 11 में से एक जन को अलॉटमेंट जो है वो बेसिकली मिलता हुआ नजर आएगा। देन दोस्तों आती है रिटेल कैटेगरी, जो करीबन 3.82 टाइम सब्सक्राइब होती हुई देखने को मिली। कुल मिलाकर one crore nine lakh share offer किए गए थे, जिसके सामने चार करोड़ सोलह लाख शेयर्स के लिए एप्लीकेशन आया। कुल मिलाकर one thousand six hundred seventy one crore rupees जो है वो बेसिकली हमको रिटेल की तरफ से आते हुए नजर आए। अब यहाँ पे भी देखिए बहुत चांसेस है कि देखिए रिटेल में भी एप्लीकेशन कुछ माइनस हुई हो। टोटल एप्लीकेशन जो है वो basically eleven lakh twenty eight thousand one hundred seventy three है, राइट। सो, अगर आप एप्लीकेशन को मल्टीप्लाई कर देंगे नंबर ऑफ शेयर्स से और फिर डिवाइड कर देंगे उसको वन करोड़ नाइन लाख से, सो ऑलमोस्ट थ्री पॉइंट एट टू ही बैठ रहा है, राइट। तो अभी तो यही दिख रहा है कि जितना इशू दिख रहा है, मतलब three point eight two time subscribe हुआ है, तो थ्री पॉइंट एट टू में से एक व्यक्ति को मिलता हुआ नजर आएगा। बट जैसा मैंने कहा बहुत चांसेस है कि देखिए काफ़ी लोगों ने अपनी एप्लीकेशंस को हटा दिया हो, बहुत चांसेस है। इसलिए मेरे हिसाब से आप रिटेल में कह सकते हैं कि हर थ्री पॉइंट फाइव में से एक व्यक्ति को अलॉटमेंट जो है वो लग सकता है। देन दोस्तों एम्प्लॉय कैटेगरी आती है जो करीबन 11.84 टाइम सब्सक्राइब हुई, यानी कंपनी के एम्प्लॉयज़ ने तो बढ़ चढ़कर पैसा लगाया, कुल मिलाकर एम्प्लॉयज़ ने 26 करोड़ लगाया। अब अगर आपने गलती से एम्प्लॉय कैटेगरी में लगा दिया तो आपकी एप्लीकेशन रिजेक्ट हो जाएगी अगर आप कंपनी के एम्प्लॉय नहीं है, तो ये बात ध्यान रखिएगा। कुल मिलाकर 14 टाइम्स दोस्तों ये इशू सब्सक्राइब हुआ, कंपनी को पैसा रिसीव हुआ है करीबन 12,000 करोड़। अब अपने आप में आप समझ सकते हैं कि देखिए हाल फिलहाल में हमने काफ़ी ऐसे एसएमई को देखा है जहाँ पर इससे ज़्यादा पैसा है। ये एक मेन बोर्ड इशू है, एक बड़ी कंपनी है, प्रॉफिटेबल कंपनी है, बट स्टिल पैसा नहीं आया। क्यों? बिकॉज देखिए मार्केट का ट्रेंड बदल गया और लोग ट्रेंड के साथ चले। और मेरे हिसाब से देखिए गलत नहीं है ये, आपको समझना पड़ेगा मार्केट्स के अंदर इस तरह की जब चीज़ें होती है तो हमको थोड़ा सा रिस्क कम लेना चाहिए, बिकॉज रिस्क अपने आप में यहाँ पर जो आ, कह सकते हैं रिस्क का परसेंटेज है वो ऑटोमेटिकली देखिए काफ़ी ज़्यादा हाई चल जाता है, राइट। तो यहाँ पर ज़्यादा चांसेस क्या है कि अगर मैं एप्लीकेशन लगाता हूँ तो मेरे को नुकसान हो सकता है, इसकी पॉसिबिलिटी ज़्यादा है, राइट। तो अगर आपने नहीं लगाया तो कोई चिंता वाली बात नहीं है, और जिन्होंने लगाया वो भी ये चिंता ना करें कि ज़रूरी है कि आपके नेगेटिव में लिस्टिंग होगी, ऐसा नहीं है। अगर देखिए मार्केट्स ने कल रिकवरी दिखा दी, अगर मार्केट्स ने एक दो दिन रिकवरी दिखा दी तो देखिए वापस से चीज़ें पलट सकती है, बट ये डिपेंड करता है कि रिकवरी किस साइज़ की आती है। और ये बात सही आपको ध्यान रखनी पड़ेगी कि अगर मार्केट्स यहाँ से और करेक्ट होता है, क्योंकि देखिए बाजार में आज रिकवरी के साइन नहीं थे, ये तो आप सबको पता ही है।
तो ये एक नेगेटिव बात है कि आज अमेरिका के मार्केट्स में क्या होगा, अगर वहाँ पर फिर आज बड़ा फॉल होता है तो डेफिनेटली कल भी हम गिरावट के लिए तैयार रहेंगे और हो सकता है कि बाजार कल और बड़ी गिरावट दिखा दे, राइट। तो ये डिपेंड करता है कि देखिए मार्केट कहाँ जाकर रुकेंगे, रोजाना बाजार नहीं गिर सकते हैं, बड़ी बात ध्यान रखिएगा। तेज़ी हमने बहुत अच्छी देखी है, तो मार्केट अगर करेक्शन के लिए ड्यू है तो डेफिनेटली ये करेक्शन हो भी सकता है। बाकी देखिए इस इशू का अलॉटमेंट कल हमको पता चलेगा, याद रखिएगा छः तारीख यानी कल आपको अलॉटमेंट पता चल जाएगा इस इशू का। देन लिस्टिंग होगी इसकी कौन से तारीख को लिस्टिंग होगी, एट्थ ऑफ अगस्त यानी थर्सडे को, राइट। बाकी देखिए GMP की बात करें तो GMP ऑलमोस्ट छः परसेंट के आसपास करंटली चल रही है, राइट। तो GMP के अंदर तो आप कह सकते हैं जो क्लोजिंग थी ऑन संडे, वहाँ से बिल्कुल आधी से ज़्यादा गिरावट हमको ग्रे मार्केट में देखने को मिल गई है। सो, यही देखना है कि देखिए ग्रे मार्केट किस तरफ अब जाती हुई नजर आती है आफ्टर सब्सक्रिप्शन, बिकॉज सब्सक्रिप्शन तो ऑब्वियसली बात है लो ही है, इसको तो कोई डिनाई नहीं कर सकता है। बट आई थिंक ये डिपेंड करेगा मार्केट के ऊपर स्पेसिफिकली कि मार्केट किस तरफ जाता है। और ग्रे मार्केट में अभी जो बात चल रही है वो ये कि एक्टिव सेलर्स हमको देखने को मिल रहे हैं। सो आई थिंक ये देखने वाली बात होगी कि अब ग्रे मार्केट में किस तरफ रुख बनाती है। But I think grey market भी स्पेसिफिकली मार्केट को ही फॉलो करती है, बाजार किस तरफ जाएगा, बाजार का जो डायरेक्शन होगा ये बात ध्यान रखिएगा, ग्रे मार्केट भी उसके साथ चलेगी। अगर कल बाजार का डायरेक्शन ऊपर रहा तो हो सकता है कि ग्रे मार्केट में रिकवरी थोड़ी बहुत आ जाए, बट अगर नीचे रहा तो ऑब्वियसली बात है गिरावट हमको देखने को मिलेगी। अब तो लिस्टिंग पे ही देखिए सब कुछ दारोमदार है, सो लेट्स सी होता क्या है। बाकी इस वीडियो में इतना ही था। आप लोग मुझे बताइए क्या आपने Ceigall India IPO के अंदर अप्लाई करा है या फिर आपने किया है अवॉइड? मुझे बताइएगा आप लोग comment सेक्शन में आप लोगों ने क्या किया, कितनी एप्लीकेशन लगाई या फिर अवॉइड किया, और क्या अब बाकी के IPOs को भी आपने अवॉइड करने का सोच रहे हैं। स्पेसिफिकली मैं बात कर रहा हूँ ओला इलेक्ट्रिक के बारे में भी, उसका वीडियो आने वाला है सब्सक्रिप्शन पे, वो भी ज़रूर देखिएगा। बाकी इस वीडियो में तो इतना ही था। अगर आपको अच्छा लगा हो तो लाइक करिएगा, चैनल से पहली बार जुड़े सब्सक्राइब करना, और डेफिनेटली अगर आपने वीडियो को शेयर नहीं किया तो शेयर भी कर दीजिएगा। Thank you friends for watching this video.